Hello friends, welcome back to my channel CA deep GST tax knowledge. आज की मेरी ये जो वीडियो रहेगी वो MSME जिसने स्कीम ऑब्टेन करके रखी है उनके लिए है। अगर कोई MSME है और उनके द्वारा अगर कोई टर्म लोन ली गई है, वर्किंग कैपिटल लोन ली गई है या किसी भी प्रकार की लोन ली गई है तो उनके द्वारा जो भी इंटरेस्ट पेमेंट किया जाएगा उसके ऊपर कुछ प्रतिशत से रिलीफ प्रोवाइड की जाएगी। कौन सी स्कीम में? तो कि ये वाली स्कीम है interest subvention scheme for MSME 2018 के लिए। गवर्नमेंट ने सेकेंड नवंबर 2018 को MSME के लिए इंटरेस्ट सबवेंशन स्कीम अनाउंस की थी और उसके purpose क्या था, MSME के द्वारा जो भी लोन ली गई है, वर्किंग कैपिटल लोन ली गई है, टर्म लोन ली गई है, उसके ऊपर जो भी इंटरेस्ट की कॉस्ट है उसको थोड़ा रिड्यूस करना था, इसको थोड़ा रिड्यूस करना था। और ये scheme financial year two thousand eighteen nineteen and nineteen twenty के लिए, that means two years के लिए एप्लीकेबल थी। और इसकी क्राइटेरिया क्या था, एलिजिबल क्राइटेरिया, तो कि आपके पास वैलिड उद्योग आधार नंबर होना चाहिए, मतलब कि आप MSME में रजिस्टर होने चाहिए और आपके पास वैलिड जीएसटीएन नंबर होना चाहिए। ये स्कीम सेकंड, सेकंड नवंबर 2018 को आई थी और दो फाइनेंशियल ईयर के लिए एप्लीकेबल थी, 2018-19 एंड 19-20। इसकी थ्रेशोल्ड लिमिट क्या थी, 100 लाख तक अगर आपने टर्म लोन ली है, लोन ली है या वर्किंग कैपिटल लोन ली है तो उसके ऊपर जो भी इंटरेस्ट पेमेंट किया जाएगा उसके ऊपर प्रिस्क्राइब परसेंटेज से, परसेंटेज से आपको रिलीफ प्रोवाइड की जाएगी। ठीक है, पर अगर कोई MSME एक्सपोर्टर्स है उसके द्वारा, उसके द्वारा अगर प्री शिपमेंट या पोस्ट शिपमेंट क्रेडिट के अंतर्गत डिपार्टमेंट से अगर इंटरेस्ट सबमिशन लिया गया है तो उसके ऊपर ये स्कीम एप्लीकेबल नहीं होगी। या फिर MSME जो है उसके ऑलरेडी कोई स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा इंटरेस्ट सबमिशन स्कीम थी, उसका प्राप्त, उसका benifit उसने अगर पहले से ही ले लिया है तो उसके ऊपर भी ये स्कीम एप्लीकेबल नहीं रहेगी। अब आ जाती है ऑपरेशनल फॉर्मेलिटीज़, तो कि ये कितने परसेंट से आपको इंटरेस्ट की रिलीफ मिल जाएगी, तो जो भी आप इंटरेस्ट पेमेंट करोगे उसका 2% से आपको इंटरेस्ट की रिलीफ प्रोवाइड की जाएगी। अगर आप MSME है और अगर आपने बैंक से कोई लोन ली हुई है, टर्म लोन या वर्किंग कैपिटल लोन कुछ भी लिया हुआ है, तो आपको अपनी बैंक्स में जाके इसकी कुछ इंफॉर्मेशन ज़रूर से प्राप्त करनी चाहिए, क्या आपके ऊपर ये वाली स्कीम एप्लीकेबल होती है। अगर एप्लीकेबल होती होगी तो आपके द्वारा जो भी इंटरेस्ट पेमेंट किया जाएगा उसमें 2% से आपको रिलीफ प्रोवाइड की जाएगी। और ये आपको जितना जल्दी हो सके उतना करना होगा, क्योंकि फाइनेंशियल ईयर 1890 ऑलरेडी चला गया है और फाइनेंशियल नाइन्टी, फाइनेंशियल ईयर 9020 अभी कंप्लीट हुआ हुआ है, तो आपको और उसका benifit आपको फाइनेंशियल ईयर two thousand twenty one twenty two में मिलेगा। तो उसका, उसकी आपको ज़रूर से बैंक में जाके इंफॉर्मेशन प्राप्त करनी चाहिए ताकि आप इस स्कीम का benifit ले पाओ। ये वीडियो आपको कैसी लगी वो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अगर अच्छी लगी हो तो आप उसको लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.